नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं एक यूरोपियन देश के बारे में जिसका नाम है स्वीडन, जो कि पांच नॉर्डिक कंट्रीज में से एक है और बाकी की जो चार नॉर्डिक कंट्रीज हैं वो हैं नॉर्वे, फिनलैंड, डेनमार्क और आइसलैंड। दोस्तों इस वीडियो में हम स्वीडन के बारे में कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट और interesting facts जानेंगे, जैसे कि यहाँ का स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग कैसा है, ऑन एन एवरेज यहाँ पर लोग कितना पैसा कमाते हैं एक साल में और एक महीने में, कैसे Sweden human development index, gender equality index, happiness index जैसे इंडाइसेस में हमेशा टॉप कंट्रीज में आता है, क्यों स्वीडन को the country of midnight sun कहा जाता है, और साथ ही जानेंगे और भी काफी सारे facts. तो चलिए शुरुआत करते हैं स्वीडन की पॉपुलेशन के बारे में बात करते हुए। 2024 के रीसेंट डेटा के अकॉर्डिंग स्वीडन की पॉपुलेशन सिर्फ एक करोड़ छह लाख के आसपास है, जो कि वर्ल्ड की टोटल पॉपुलेशन का सिर्फ 0.13% है और स्वीडन वर्ल्ड में 87th number पर आता है पॉपुलेशन के मामले में। दोस्तों स्वीडन की मीडियन एज उनतालीस साल से भी ज्यादा है, जिससे पता चलता है कि यहाँ पर उम्र दराज लोग काफी ज्यादा हैं और यंग लोगों की काफी कमी है, जिसकी वजह से यहाँ पर आप आसानी से जॉब पा सकते हैं अगर आपकी क्वालिफिकेशंस मैच करती हैं तो। किस तरह की जॉब्स की यहाँ डिमांड सबसे ज्यादा है और कैसे आप इन जॉब्स को पा सकते हैं, इसकी बात वीडियो में थोड़ा आगे करेंगे, लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं यहाँ के लोगों के लिविंग स्टैंडर्ड के बारे में कि किस तरह की लाइफ यहाँ के लोग जीते हैं। दोस्तों स्वीडन में लोगों की पर कैपिटा इनकम यानी कि स्वीडन में लोग एक साल में कितना कमाते हैं वो दुनिया में बाकी देशों की एवरेज इनकम से लगभग साढ़े चार गुना ज्यादा है और स्वीडन के लोग साल भर में लगभग छप्पन हजार यूएस डॉलर कमाते हैं 2022 के डेटा के अकॉर्डिंग, जो कि इंडियन रुपीज में 44 लाख से भी ज्यादा बैठता है। और अगर बात की जाए स्वीडन की हेल्थ केयर, एजुकेशन और यहाँ के सोशल वेलफेयर पॉलिसीज की, तो स्वीडन की गवर्नमेंट स्वीडन के रेजिडेंट्स को फ्री हेल्थ केयर प्रोवाइड करती है और वह भी बेस्ट क्वालिटी की। और साथ ही यहाँ की गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी लेवल तक एजुकेशन भी फ्री प्रोवाइड करती है ताकि लोगों को इसके फाइनेंशियल बर्डन से बचाया जा सके। और अगर सोशल वेलफेयर पॉलिसीज के बारे में बात करें तो यहाँ अनएम्प्लॉयमेंट इंश्योरेंस, पेरेंटल लीव्स और पेंशन दी जाती है गवर्नमेंट के द्वारा ताकि पॉवर्टी और इनइक्वालिटी को कम किया जा सके। और यही कुछ मेजर रीजंस हैं जिनकी वजह से स्वीडन हैप्पीनेस इंडेक्स 2024 में चौथी, जेंडर इक्वालिटी इंडेक्स के लेटेस्ट एडिशन में पांचवी और ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स 2022 में पांचवी रैंक पर था। दोस्तों स्वीडन में इंफ्रास्ट्रक्चर भी हाईली डेवलप्ड है और यहाँ की सड़कों को देखकर आपको पता चल जाएगा कि यहाँ के लोग गंदगी से कितनी नफरत करते हैं। यहाँ के parks, public transports, recreational facilities इतनी अच्छी तरह से मेंटेन किए जाते हैं जिन्हें देखकर आपको यहाँ से वापस जाने का मन ही नहीं करेगा।
दोस्तों, स्वीडन के इतना डेवलप्ड होने के बावजूद आज भी यहाँ एक रॉयल फैमिली एग्जिस्ट करती है, क्योंकि स्वीडन एक कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की है। हालांकि आज रॉयल फैमिली के पास कोई डायरेक्ट पावर्स नहीं है, बल्कि ये सिर्फ सिंबॉलिक है, जबकि असली रूलिंग पावर्स स्वीडन की पार्लियामेंट के पास है। आज के time king Carl sixteen Gustaf Sweden के राजा हैं, जो कि 15 सितंबर 1973 से स्वीडन के राजा बने हुए हैं और ये one of the longest serving monarch हैं स्वीडिश हिस्ट्री में। दोस्तों, जून 6 को स्वीडन के लोग स्वीडिश नेशनल डे मनाते हैं, क्योंकि जून 6 1523 ईस्वी को स्वीडन में पहली बार इलेक्शंस कराए गए थे और स्वीडन की जनता ने किंग गुस्ताव वासा को अपना राजा चुना था। दोस्तों, नोबेल प्राइज का नाम तो आप सबने सुना होगा, लेकिन दोस्तों क्या आपको पता है कि नोबेल प्राइज को फाउंड किया था एल्फ्रेड नोबेल ने, जो कि एक स्वीडिश इन्वेंटर, इंजीनियर और इंडस्ट्रियलिस्ट थे। पहला नोबेल प्राइज दिया गया था सन 1901 में और नोबेल प्राइज दुनिया की सबसे प्रेस्टिजियस अवार्ड्स में से एक है, जिसको कि physics, chemistry, medicine, literature, peace और इकोनॉमिक साइंसेज जैसे सिक्स फील्ड्स ऑफ रिसर्च में आउटस्टैंडिंग अचीवमेंट्स को रिकॉग्नाइज करने के लिए दिया जाता है। दोस्तों, स्वीडन उन देशों में से है जहां आपको मिडनाइट सन देखने को मिल जाता है। स्वीडन का northern most part Arctic circle के ऊपर यानी कि आर्कटिक सर्कल के नॉर्थ में लाई करता है, जिसकी वजह से ये नॉर्थ पोल के काफी करीब होता है। और आपको पता होगा कि नॉर्थ पोल पर समर्स में यानी कि 21 जून के आसपास लगभग 24 घंटे सनलाइट रहती है और विंटर्स में यानी कि 21 दिसंबर के आसपास लगभग चौबीसों घंटे अंधेरा रहता है। लेकिन दोस्तों, स्वीडन का नॉर्थ टू साउथ एक्सपेंस काफी ज्यादा है, इसलिए हमको मिडनाइट सन सिर्फ नॉर्दर्न मोस्ट पार्ट में ही देखने को मिलता है। और दोस्तों साथ ही नॉर्दर्न लाइट्स, जिनको कि ओरोरा बोरियलिस कहा जाता है, वो भी हमको देखने को मिल जाती हैं स्वीडन में, जो कि तब बनती हैं जब सन से निकले चार्ज पार्टिकल्स अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड से टकराते हैं। चलिए दोस्तों, अब बात कर लेते हैं सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट और काम की बात के बारे में कि कौन कौन सी जॉब सबसे ज्यादा अवेलेबल हैं स्वीडन में। दोस्तों, ये डेटा जो अभी आप लोग देख रहे हैं ये Swedish public employment service job database से लिया गया है और इसके अकॉर्डिंग स्वीडन में सबसे ज्यादा जरूरत है नर्सेस की, क्योंकि यहाँ की पॉपुलेशन बहुत ही ज्यादा तेजी से ओल्ड हो रही है, जिसकी वजह से यहाँ पर नर्सेस की काफी कमी है। नर्सेस के बाद स्वीडन में personal assistants, customer service staff, outside and inside sales representatives, shop sale assistants, health care assistant, home care and nursing homes जैसी high to semi skilled jobs बहुत ही ज्यादा नंबर्स में अवेलेबल हैं। लेकिन साथ ही कुछ लो स्किल्ड जॉब्स जैसे कि warehouse workers, door to door sales, nanny या baby sitters, cleaner, kitchen helper, grocery stores worker जैसी जॉब्स भी बहुत ही ज्यादा नंबर्स में अवेलेबल हैं। और इसी के साथ कुछ हाई स्किल्ड जॉब्स जैसे कि account manager, primary school teacher, middle school teacher, specialist medical practitioners और एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट्स और वेब डेवलपर जैसी जॉब्स भी काफ़ी ज़्यादा नंबर में अवेलेबल हैं। इन सभी जॉब्स के लिए जो भी क्वालिफिकेशन चाहिए उनके लिंक्स मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अटैच कर दूंगा ताकि आप लोग उनको अपने इंटरेस्ट और जॉब एरिया के अकॉर्डिंग चेक कर सकें। तो दोस्तों ये थे स्वीडन के बारे में कुछ बहुत ही ज़्यादा interesting facts. और दोस्तों वीडियो इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और भी ऐसी वीडियोस के लिए। जय हिंद।